अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और आज आपके लिए लेकर आई हूँ ज़बरदस्त से bong Paya ki recipe. तो bong Paya पाकिस्तान की हर सिटी में बहुत ज़्यादा शौक़ से बनाए और खाए जाते हैं। और मैं जो आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है Lahori bong Paya ki recipe. वो भी जो कमर्शियली बनाए जाते हैं, वो आप लोग बाहर से ला के खाते हैं तो वो ही ज़बरदस्त सा टेस्ट होगा इसका। एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है। अगर आप लोग इस तरह के मज़ेदार से पाए खाने चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले मैंने लिया है पायों को, तीन पाव मैंने पाए लिया है, एक बड़ी सी नली की हड्डी ले ली है और एक तरफ ले लिया है मैंने बोंग। बोंग मैंने हाफ़ के जी ली है। बोंग के पीसेस बड़े बड़े लिए हैं। सबको साफ़ करने के बाद अच्छे से वॉश कर लिया है। और फिर अब मैं ले रही हूँ एक प्रेशर कुकर, इसमें मैं डालूँगी सारे के सारे bong Paya. और ये देख लें मैं इस तरह से रख रही हूँ बोंग पायों को। और ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी होने वाली है, सही जैसे कि आप लोग बाहर से किसी भी रेस्टोरेंट से ऑर्डर करते हैं या बाहर जाके कहीं खाते हैं तो वही ये रेसिपी होगी। ये डाल दिया मैंने।
यहाँ पे है नमक वन टीस्पून, काली मिर्च सात से आठ जवे और लौंग है पाँच जवे, दो बादियान के फूल है, वन टीस्पून ये है ज़ीरा, आठ से नौ लहसुन के जवे और सिनेमन स्टिक एक, दो बड़ी इलायचियाँ और चार तेज़पात। ये सारा सामान हम इसके अंदर डालेंगे। ठीक है, डाल दिया। अब हम इसमें पानी डालेंगे। हम इसे कुकर में नहीं बनाएंगे, मैं आपको बताती हूँ इसका मेथड जो है, आप किस तरह इसको बनाएंगे।
अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हम इसमें दो लीटर डालेंगे। सारे स्पाइसेस मैंने ऐड कर दिए हैं पानी के साथ। इसको हम बॉईल करने रखेंगे। पानी ये देखिएगा कि डिप हो रहा हो सही तरह से। बीच में भी हम खोल के आपको दिखाऊंगी, मैं तीन से चार दफ़ा मैं इसको ओपन करूंगी। तो पानी देख लें मैंने डाल दिया है, काफ़ी सारा पानी लिया था और ये सब ऐड कर दिया है। और अब हम इसको जोश आने देंगे। पंद्रह मिनट के लिए हम इसे रख देंगे हाई फ्लेम पे, विदाउट ढक्कन रख दें, ढक्कन के साथ रख दें। और जोश आ चुका है। अब मैं इसको प्रेशर कुकर को बंद नहीं कर रही, मैंने इसमें कोई लिड नहीं ऊपर से लगाई, ना ही मैं लगा रही हूँ रबड़ प्रेशर कुकर की, ऐसे ही ढक्कन रख देंगे। और मैं प्रेशर कुकर में सिर्फ इसलिए बना रही हूँ क्योंकि ये साइड फोल्ड होती हैं इसकी, तो वो अच्छे से स्टीम अंदर रहती है। इसको हमने कोई लिड नहीं लगानी, ऊपर से कुछ भी नहीं लगाना, और इसी तरह से हमने इसे पकने देने हैं पाँच घंटे के लिए। तो बीच में हम इसको देखेंगे, दो घंटे हो चुके हैं।
पानी काफ़ी कम हो रहा था तो मैंने दो दफ़ा खोल के पानी इसमें ऐड किया, क्योंकि पानी एंड पे जितना मुझे चाहिए वो बहुत कम रह जाता है। तो ये देखें आप लोग, दो घंटे के बाद इसकी जो लुक है वो काफ़ी अच्छे से गल रहे हुए हैं, लेकिन अभी काफ़ी कसर रहती है। हमें इतना नहीं चाहिए। एक तो बोंग के पीसेस होते हैं, हैवी होते हैं, भारी होते हैं काफ़ी। अब मैं मसाला बनाने के लिए ले रही हूँ तीन टमाटर नॉर्मल साइज़ के और एक तरफ लूँगी प्याज। मीडियम साइज़ का प्याज लिया और बड़ा बड़ा काट लिया है। प्याज के चार स्लाइसेस किए मैंने, चार से पाँच कर लें और टमाटर के दो दो स्लाइसेस किए, साथ दो ग्रीन चिलीज़ ली और एक मैंने ली है कढ़ाई, उसके अंदर मैंने ये सब डाला और साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि ये हम फ्लेम को ऑन करेंगे ताकि ये बॉईल हो जाए। अब इसको हमने बॉईल करना है पाँच से दस मिनट के लिए। इतना बॉईल करना है कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए सारे चीज़ों का। तो ये देखें मैंने पानी ऐड कर दिया कढ़ाई में, हिलाएंगे और इसको पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। एक तरफ मैंने लिया है लहसुन, मुट्ठी भर के लहसुन और डेढ़ इंच का अदरक का पीस। तो इसको हमने लेना है और साथ में ग्राइंड कर लें, आप लोग चॉप कर लें, मैं इसको पीस लूँगी। तो उसके बाद दस मिनट गुजर चुके हैं, यहाँ पे टमाटर के जो पील्स हैं वो उतर चुके हैं छिलके और अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं ये चीज़ें। और अब हम इसको सही से जो टमाटर के एक्स्ट्रा पील्स हैं वो सारे रिमूव करने के बाद मैं इधर से ही इसको डायरेक्ट डाल दूँगी जार में और इसका पेस्ट बना लूँगी। मैं मिक्सर जार में डाल के इसका सबका पेस्ट बना लूँगी। जो पानी होगा एंड पे इसके जो बचेगा वो पानी भी हम डाल देंगे इसके अंदर ही। तो ये सब चीज़ें मैंने जूसर जार में, ब्लेंडर जार में डाल ली और अब इसका पेस्ट बना लेंगे और उसी कढ़ाई को लेंगे, ज़्यादा चीज़ें वेस्ट नहीं करेंगे, वही साफ़ थी कढ़ाई। अब मैंने इसमें one by fourth cup oil का डाला है, आप लोग घी भी यूज़ कर सकते हैं, मैं ऑयल ले रही हूँ यहाँ पे। और ये डालने के बाद जो मैंने आपको दिखाए थे लहसुन अदरक, उसका पेस्ट बना लिया। दो बड़े टीस्पून बने थे पेस्ट के।
ये डालते ही हमने करना है इसे मिक्स। ये जी, अब आपने इसे मिक्स किया, सही से मिक्स हो जाएगा तो इतना पकाना है कि बस हर दफ़ा जैसे आपको बताती हूँ कि नीचे ना लगे, इतना पकाना है आपने, तो ठीक है। साइडों से फ्लेम तेज़ था तो ये हो रहा है। अब इस पॉइंट पे हमने इसमें डालना है मसालों को। फ्लेम बिल्कुल हल्का कर दीजिएगा आप लोग। मैंने फ्लेम को बहुत कम कर दिया है। साइडों से जो लग रहा है वो उतार लेंगे।
तो इस पॉइंट पे हमने इसमें डालना है नमक वन टीस्पून। वन टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डालेंगे। अब इसमें जाएगी हल्दी इतनी सी, हाफ टी स्पून हल्दी गई है इसमें। अब इसमें जाएगा धनिया पाउडर। धनिया पाउडर इसमें जाएगा एक टीस्पून भर के। साथ साथ इसको मिक्स करेंगे वरना साइडों पे लग जाएगा, ये डर बड़ा होता है इसका, ठीक है। ये डालते ही हमने इसमें डाल देना है ये जो मैंने मिक्सचर बनाया है जूसर मिक्सचर, ये डालेंगे हम इसमें। ये सारा का सारा इसमें चला जाएगा। इस साइडों से सारे ये बिल्कुल ट्रेडिशनल जो आप लोग खाते हैं बाहर के अच्छे से अच्छे से रेस्टोरेंट्स में, वो ही आपको मिलेगा यहाँ पे वो जायका। अब इसमें डलेगी जी one and half tea one and half teaspoon ये जाएगी सुरख मिर्च इसमें। अब इसको हमने ऑयल निकालना है, अच्छे से भुनाई करनी है इस मसाले की। तो इस पॉइंट पे हमने इसको ढक के रख देना है। ढक के इसे रखेंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए या दस मिनट के लिए।
तो यहाँ पे पाँच घंटे हो चुके हैं, मैंने कोई प्रेशर कुकर में वेट नहीं लगाया था, ना ही अंदर रबड़ थी, इसलिए यहाँ पे रखा था ताकि अंदर अच्छे से स्टीम बने और ये सारी यखनी जो है bong Paya की वो स्टीम में गले और अच्छे से यखनी निकल आए। तो ये देखें, दो बार मैंने बीच में खोला लिड को और पानी ऐड किया इसमें, एक एक लीटर पानी मैंने और ऐड किया था और एंड पे मुझे इतना सा ही पानी रिक्वायर्ड था। अब आपको दिखाती हूँ कि कितना गल चुका है। ये बोटी काफ़ी गर्म थी तो मुझसे उठाई नहीं जा रही थी। अब स्पून से देखें, बहुत अच्छे से ये बोंग टेंडर हो चुकी थी। और पाए की बोटी अब आपको दिखाऊंगी। ये देखें, पाए की बोटी आपको इतनी गलानी है कि वो अलग ना हो, साथ ही लगी रहे, लेकिन बहुत अच्छे से गल जाए खाने में। तो ये देखें, इस तरह से हमने अब सारे के सारे जो खड़े मसाले ऐड किए थे वो इधर से निकाल लेने हैं। तेज़पात और ये सब चीज़ें जो हमने ऐड की थी वो मैं अभी यहाँ से ढूंढ रही हूँ। असल में वो गलने के बाद नीचे चला जाते हैं, बैठ जाते हैं। और इस तरह ज़्यादा हिला भी नहीं रही थी, मैं डर रही थी कि कहीं ये टूट ना जाए। तो ये देखें, अब लौंग वगैरह निकल रहे हैं, इस टाइम पे भी निकाल लें और बाद में अगर आपको कोई नज़र आए तो थोड़ी बहुत रह जाए तो बाद में भी निकाल सकते हैं। तो अब मैंने इसको पंद्रह मिनट रख दिया था, ऑयल ऊपर आ चुका है, सही से बुनाई हो चुकी है इस मसाले की। सारा का सारा जो पानी था टमाटरों का वो ड्राई हो चुका अंदर ही। और ये देखें कितना अच्छा सा कलर आ चुका है इस मसाले पे। इस तरह से मसाला बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा। आपने जो प्याज ऐड किया, टमाटर ऐड किया, वो सही से बॉईल भी हो जाएगा और टाइम भी कम लेगा इस तरह से। तो अब मैं ये bong Paya जो हैं बॉइल्ड इसके अंदर डाल रही हूँ और इस टाइम पे भी हमें जो मसाले ऊपर नज़र आएंगे वो निकाल लेंगे।
ये देखें काली मिर्च वगैरह मैं अभी भी रिमूव कर रही हूँ इसके अंदर से। टेस्ट सारा आ चुका होता है इनका। पाँच घंटे ये पके हैं और बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब मैं इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए रख दूंगी और इस तरह से ढक्कन थोड़ा सा हटा देना है।
मैंने ऑफ़ किया था ये माशाल्लाह माशाल्लाह इसकी फ़ाइनल लुक देखें, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छे और कमर्शियली जो टेस्ट हमें मिलता है इंशाल्लाह इसमें वही टेस्ट होगा, वही बिल्कुल रेसिपी है आपसे शेयर की है मैंने। तो इसको सर्व करते हैं, फिर आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाते हैं कि कितनी कोई ज़बरदस्त, और फिर खा के दिखाऊंगी आपको कितने टेंडर है।
और माशाल्लाह ये देखें पाए की फ़ाइनल लुक है ये। मैंने पूरा पाया जो है वो बिल्कुल लो फ्लेम पे बनाया है। पाँच घंटे ये सिर्फ लो फ्लेम पे पका है तभी इसका ये टेस्ट निकला। अब मैं ट्राई करती हूँ, बहुत ही बहुत ही लजीज लग रहा है देखने में। थोड़ी सी रनी कंसिस्टेंसी होती है इसकी, लेकिन हाथ से ये चिपक रहा था। सही पाए की जितनी भी यखनी थी वो निकल चुकी थी इस टाइम पे। अब मैं ट्राई कर रही हूँ इसे, बहुत ही ज़बरदस्त सा आने वाला बन रहा है। देखें आप लोग इसको नान के साथ खाएं, रोटी के साथ, बहुत ही अच्छा लगता है ये। और ये देखें बोंग लगाई, हम्म, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत अच्छा। और हर एक एक चीज़ का मुझे टेस्ट आ रहा था। पहले मैंने बोंग ट्राई की, फिर मैं पाए की बोटी ट्राई करती हूँ। ये देखें ट्राई करने में ही सारी <laughs> वीडियो चली जाएगी मेरी। और मैंने सारा इस तरह से ट्राई किया और तब आपको इसका साथ साथ रिव्यू दिया। और मैं सिर्फ मेरा अपना चैनल तो मैं इसलिए सिर्फ इसकी खूबियाँ ही नहीं बताऊंगी। थोड़ा सा नमक मुझे कम लगा था, थोड़ा सा नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक करें, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके शेयर करें। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।